मैं पहले भी आया था यहां पे और आपके पास भगवान से हाजरी परके आप बिटा उस्पीकर बंद करा तो यहां कहके आये थे कि हम दुबारा उस वक्त आएंगे जब ग्यान बापी जी का दर्चन होगा और उसके बाद खुला है तो आज ही मैं दर्चन करने आया हूँ आप से बात करके गया था मैं अब कई और ऐसी चीज़ें बता रहे हैं कि अंदर और भी कई हमारे जोती लिंग हैं वो भी एक हिंदू दर्म की तरफ से यह है कि वो भी हमको मिलने चाहिए मैं सबसे बड़ी बात जो कहूँगा कि सबसे बड़ी बात कहूँगा अगर राम जनब भूबी का निर्मान हो गया और मुसल्मान बाईयों का शुक्रिया कि किसी ने सप्रीम कोट के फैसले के बाद कोई विरोध नहीं किया सैकुरिजम की बहुत बड़ी मिसाल बनी और आज भी एक सैकुरिजम की मिसाल बने और मुसलिम समाज के मेरे भाई सामने आके करके कहे अगला मत्रा और काशी जो ग्यान बापी में कुछ और अंदर ऐसे इस्तान है बगवान के उनको भी खोल दिया जाए यह दुनिया के अंदर सैकुरिजम का सबसे बड़ा सबूत होगा और पाकिस्तान जो दुश्मन देश जो रोज कोई न कोई शरारत कश्मीर के बाद कभी किसान अंदोलन में बीच में लोग गुषेड देता है कहीं कुछ कर देता है करारी चपेड़ भजेगी कि ये देश ये भारत ये हिंदू मुसलमान सिख हिसाईयों का देश है कोई भ बूमी की मिसाल आपके सामने आज ये रिजल्ट मिला और मैं उमीद करता हूं आज भगवान के चरनों में महादेव के चरनों में ये प्रेर करके गया हूं आया हूं पहले भी की थी आज पूरी हुई कि अगला मिशन काच्छी और मत्रा जो है वह होना चाहिए वह भी बड लेकिन वोट ने उसको अपने मुस्लिम भाईयों को कहना चाहूंगा अगर पीर पेगंबर की जगह होती अगर जमेर शरीफ की जगह होती शैर मेरा हिंदू भाई भी उसके ओपर को टिपनी ना करता यह बाबर यह अरंग जेव जालम यह मानुता को मारने वाले यह यह सहब जालों को नियों में चनवाने वाले यह हमारे गुरुओं पे जुल्म करने वाले ऐसे जालमों के साथ अगर मेरा मुसल्मान भाई खड़ा होता है तो फिर इतिहाज क्या खूली पन्नों को खोलना चाहते वो जालम थे आज के मुसल्मान भाईयों को नहीं कहना चा जिन्हों ने पंजाब के अंदर जुल्मों की हद्धे पार कर दी जिन्हों ने गुरु तेग बहादर हिंद की चादर लाल किला में चीछ निशावर किया मानवता के लिए रास्ट के लिए तो आज मेरे मुसलमन भाई आगे आए जैसे राम जनव भूमी पे मुसलमन भाई आ किया राम जनव भूमी के जाने के लिए सिख वहां ना जाए पर मुसलमन भाई गया तो आज जो भी कोड कचैरी में मिरे मुसलमन भाई जा रहे हैं मैं उनको कहूंगा हाँ जोड़ करके कहूंगा कि सैकुरिजम का सबूत दें फैसला बगवान महावीर जी बगवान महाद देव की हनुमान जी की किरपा से राम जी की किरपा से फिर फैसला आएगा जो सच है वो हिंदू दर्म के लिए आएगा तो सैकुरिजम का सबूत दें मैं तो यही कहना चाहूंगा क्यूपी में किसान अंदोलन है क्या बिहार में किसान अंदोलन है क्या गुजरात में किसान अंदोलन है क्या मदपरदेश में किसान अंदोलन है क्या करनाटका में किसान अंदोलन है पूरे देश में कही किसान अंदोलन नहीं सवाल सबसे बड़ा जया की लेक्षन सिर्पे और किसान दोलन और खारस्तान के नारे लगाए जाते और हिंदो तान के वो परधान मंतरी जो इस रास्ट को विश्व गुरू की तरफ ले जाना चाहते उनको मारने की धमकी देते क्या पञ्जाब के चेम मिनिस्टर को शाहीद नहीं की यह अंडोलन में घुष करके अतंक वादियों की मदद करने वाले खालत सान के नारे लगाने वाले क्या पंजाब के अंदर 66 दार बे गुणाहों का कतल आम नहीं किया क्या उन्हीं हजार हिंदू भाईयों का कतले आप नहीं किया कि अभी भी खून के प्यासे हैं पहले नरिंदर मोधी जी गाए फरोजपुर के अंदर पैकज देने पंजाब को खुशाली के लिए विकाज के लिए इन्हों ने वहां बॉर्डर एरिया में उनको गेर लिया एक तरफ पचास किलो म दूसरा पाकिस्तान का पौडर पचीश किलो दीसरा स्सक्राइब को मारें तुमारी कि असले कि तैसी किसान लीडर जो बीच में गुस करके चाहते हैं हम दिल्ली जाएंगे डिली कहा जाना चाहते हैं जब सेंटर के मंतरी उनके पास आ रहे हैं जब दिली के अंदर वारता थी वग्यान भवन में मेरी जज़पला चुरक्षा मेरी बीस बार चेकिंग होगी किसानों का लाल कारपेट से स्वागत हो रहा है क्या दिली के में आके दिली को जैसे लाल किला में दहलाया गया दिली पुलिस के जव किसान लीडर कालिस फाई है कौन यहिंधास को थी बीच में गुस्ते उसकी ज omegic ककले कर दोरों की कुली करक्षा क्रणी जजंगे का करता गया दोलन हाँ बीच में पाकिस्तान पन्नू ने कहा रोज जंकिया देता है उस यसने कहा कि जम्मू कश्मीर से करतार पूरसाब पंजाब से राजस्तान से हथियार आ चुके हैं हथियार उठाईएं और दिली पे कबज़ा कर लिए इनकी आजी की तैसी इन्होंने इन्होंने हिंदोस्तान धरम सला समझ रखा क्या क्या हल नहीं देखो दो बाते हैं हल नर्दर मोदी किसानों के खालाफ नहीं है पूरे देशिकर अदर किसान अंदोलन को है तो ठीक है पर दंकी रोश देना रोज ठर्ट करना कि परद्धान-मंत्री जी आप समानू थे देंगे यह भारत आज है है यह बात हिंदोस्तान का कोई भी व्यक्ति बरदार्श नहीं करें जो भी इस तरह की बाते कर रहे हैं पुरे हिंदोस्तान के हिंदू समाज को यहां से जाना पड़ेगा ने तो गोलियां मारेंगे अब चारे पहली गोली लगेगी बिटे का सीना पार करेगी फिर मेरे गुजराती यूपी भाई के पास लगेगी एक यासी के तैसिते रोग जो कहते ना भए भए यह नहीं यह गुजरात यह यूपी परवांचल उनकी इज़्जद करना चीखो हमें किसी ने कहा ओल सिखा कि जी ने कहा हर आदमी कहता सरदार जी अगर यूपी का बिहार का ज़त तरीके से गलत बाच्छा का पर्योग करते हो यह परदाश नहीं होगा यही खबरों को देखने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे वी एक्सपर्ट न्यूस वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करे शियर करे और सब्सक्राइब करें